आपके राशी क्या है? दोस्तों आप भगवान भोले नाथ के भक्त है तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए हर हर महा दे जोतिश शास्तर में प्रत्येक राशी की अपनी विशेशता के बारे में बताया गया है राशी चक्र में बारा राशी के बारे में जिक्र किया गया है और इन सभी राशी के जातकों में अपने विशेश गून होते हैं जोतिश के अनुसार इन सभी राशियों में कुछ राशियां ऐसी हैं जो शिव जी के अतिप्रील भोले नाथ बहुत भोले हैं और सब पर अपनी कृपा बरसाते हैं हिंदु धार्मिक मान्यता के अनुसार सुमबार का दिन भगवान शिव का दिन होता है इस दिन विध्यविधान से पूजा करने पर भगवान भोले नाथ प्रसंद होते हैं और उनकी कृपा प्राप्थ होने की मान्यता है। शंकर भगवान हिंदू धर्म के प्रमुख देवता है। इन्हें देवों के देव महादेव कहा जाता है। तंत्र साधना में इन्हें भैरव के नाम से भी जाना जाता है। स्रिष्टी की उत्पत्ती, स्थिती और सहार का आधार शिव को ही माना जाता है। इन जातकों के जीवन में कष्ट तो आता है, पर ये उन सभी कष्टों का निवारण करना अच्छे से जानते हैं। सनातन धर्म में भगवान शिव की उपासना का विशेश महत्व है। धार्मिक मान्यता के अनुसार, भगवान शिव अपने भगतों पर बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं और उनके शरण में जो भी आता है, वह जल्द ही हर समस्या से निवारण पाता है। शिव जी की क्रिपा से इन जातकों के सारे काम आसानी से बन जाते हैं। भगवान शिव को कई नामों से जाना जाता है। महादेव अर्धनारिश्वर नीलकंठ भोलेनाथ। आप जिस भी नाम से भगवान शिव को स्मरण करेंगे, भगतों की प्रार्थना उन तक पहुँच जाएगी। सुमबार के दिन भगवान शिव की आराधना करने से सभी मनोकामनाएं ज़रूर पूरी होती है। पूजा की जाती है, व्रत किया जाता है और उन्हें ब्रसन करने का हर संभव प्रयास किया जाता है, जिससे की भक्त के सारे कष्ट दोर हो और उसे मनोवांचित फल की प्रा शीके जातक अगर भोले नात का स्मरण मात्र कर ले तो भी उन्हें सब कुछ मिल जाता है। मित्रों आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृप्या चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। अगर आप भी चानते हैं ऐसे ग्यान घर घर तक पहुँचे तो यह वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर कीजिए।